ये वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए है। वीडियो में बताए गए सभी रेफरेंसेस इंटरनेट, न्यूज़, आर्टिकल तथा डॉक्यूमेंट्री से लिए गए हैं। Annabelle दुनिया की वो डरावनी गुड़िया जिसके अंदर एक शैतानी आत्मा ने कब्जा कर लिया था और जिसने अपने आप को एक सात साल की प्यारी बच्ची की आत्मा बताकर दूसरों को सालों साल तक गुमराह किया और जिसके ऊपर हॉलीवुड की दो बहुचर्चित फिल्में the conjuring और Annabelle भी बन चुकी हैं। पर क्या आपको उसकी असली सच्चाई के बारे में पता है? तो नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आपका हमारे चैनल यूवी लाइफ पर और आज हम जानेंगे Annabelle और उससे जुड़े एक दिलचस्प किस्से के बारे में। तो कहानी है अमेरिका के एक शहर कनेक्टिकट में साल उन्नीस सौ सत्तर की। डोना एक बीस साल की लड़की जो नर्सिंग की पढ़ाई कर रही थी, कनेक्टिकट में अपनी एक साथी एंजी के साथ किराए पर फ्लैट लेकर रहती थी। दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे और साथ में ही रहते थे। एक दिन डोना अपने परिवार से मिलने उनके घर जाती है और वहाँ पर उसकी मम्मी उसे एक डॉल गिफ्ट करती हैं जो उन्होंने कुछ दिन पहले एक सेकेंड हैंड गिफ्ट शॉप से खरीदी थी। ये वही Annabelle है जिसके अंदर एक शैतानी आत्मा का साया था। अब बहरहाल डोना की मम्मी को इसके बारे में कोई खबर नहीं थी। उन्होंने डोना को ये डॉल एक तोहफे के रूप में दिया और डोना ने ये तोहफा अपने साथ लौटते वक्त अपने अपार्टमेंट में ले आई। शुरू में तो सारी चीज़ें नॉर्मल रहीं, मगर कुछ समय बाद डोना और एंजी ने नोटिस किया कि डॉल खुद ब खुद मूवमेंट शो कर रही। शुरू में तो मूवमेंट कम थी, जैसे डॉल का सिर्फ हाथ पैर हिलाना, मगर धीरे धीरे कुछ हफ्तों बाद डॉल पूरा मूव करने लगी। कई बार तो ऐसा होने लगा कि डोना और एंजी डॉल को बेड पे छोड़कर जाती, मगर जब वो वापस अपने अपार्टमेंट में आती तो डॉल को दूसरे कमरे के सोफ़ा पर पाती। अब डोना और एंजी का एक और साथी था जिसका नाम लू था और उसे डॉल की ये हरकतें देख डॉल पर कुछ संदेह भी होने लगा, मानो वो शापित है। मगर डोना और एंजी मॉडर्न ख्याल की पढ़ी लिखी समझदार लड़कियां थीं और भूत प्रेत में कोई भी विश्वास नहीं रखती थीं। दिनों दिन डॉल की हरकतें और भी ज़्यादा अजीबो-गरीब होने लगी। पहले तो डॉल एक जगह से दूसरी जगह खुद ब खुद चली जाती थी, पर अब डोना को घर में चरम पत्र मिलने लगे जिसमें एक संदेश लिखा रहता था कि या तो मेरी मदद करो या फिर लू की। सबसे अनोखी बात, घर में कोई चरम पत्र भी नहीं थे, मगर फिर ये संदेश लिखे चरम पत्र कहाँ से आ रहे थे? अब ये सारी एक से बढ़कर एक अजीबोगरीब घटनाएं तो घर में हो रही थी कि अचानक एक दिन जब डोना अपने फ्लैट पे वापस पहुंची तो उसने डॉल को अपने बेड पर पाया, मगर इस बार डॉल के हाथों पर उसने खून देखा जो उसके अंदर से निकल रहा था और लगातार बहे पड़ा था। अब ये घटना बहुत थी डोना, जो कि एक मॉडर्न ख्याल की पढ़ी लिखी लड़की थी, उसे ये विश्वास दिलाने के लिए कि डॉल में कुछ तो रहस्यमयी तौर से गड़बड़ है। और डोना ने इस बार अपने दोस्तों से पता करके एक तांत्रिक को बुला लिया। जब तांत्रिक डॉल के पास बैठा और तंत्र मंत्र के ज़रिए डॉल से सच उगलवाने की कोशिश की तो डॉल ने उसे अपने आप को एक सात साल की प्यारी लड़की जिसका नाम Annabelle था उसकी आत्मा बताई। उसने सबको ये बताया कि जिस ज़मीन पर उनका फ्लैट बना था वहाँ पर बारह साल पहले खेत हुआ करता था जहाँ पर उसकी मौत हो गई थी।
शरीर तो उसका चला गया, मगर आत्मा फिर भी उसकी उसी जगह रह गई। उसकी आत्मा वहीं भटकती रही और कई बार दूसरों के शरीर में भी समाई, मगर कुछ समय बाद वो उन्हें छोड़ देती। इस बार जैसे ही डॉल अपार्टमेंट में घुसी, वो उसके अंदर आ गई। वो एक प्यारी सी आत्मा है जिसे डोना और एंजी बहुत भरोसेमंद लगे और अब वो उनके साथ सुरक्षित महसूस करने लगी है। वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बस उनके साथ रहना चाहती है। अब डोना और एंजी बहुत ही मासूम, भोली भाली और पालन पोषण करने वाली लड़कियां थीं। उन्होंने Annabelle की बात मान ली और उसे अपने साथ रखने के लिए अलाउ कर दिया, जो कि शायद उनकी बहुत बुरी गलती थी, क्योंकि इसके बाद उनके ऊपर नरक टूट पड़ा। लू, जो कि डोना और एंजी का साथी था, उसे बुरे सपने आने लगे जिसमें Annabelle उसके साथ उसके बेड पर होती और उसके पैरों पर चढ़ने लगती। सारी चीज़ें देखते हुए भी लू कुछ भी नहीं कर पाता था और बेड पर एक लाश की तरह लेटा रहता था। पैर से फिर Annabelle सीने पर आती और फिर गले पर, जहाँ पर दोनों हाथों से वो उसको जकड़ती और फिर उसका गला दबाने लगती। इतने में ही लू की आंखें खुल जाती और वो डरा सहमा जग जाता। उसका सर बुरी तरह दर्द होने लगता और उसे बुखार भी आ जाता था। ऐसे सपने उसे लगातार हर रोज़ आने लगे और Annabelle को लेकर उसे डोना और एंजी की चिंता सताने लगी। अब कुछ दिनों बाद की बात है कि एक दिन लू और एंजी डोना के फ्लैट में एक ट्रिप पर जाने की प्लानिंग कर रहे थे कि तभी अचानक से दोनों को डोना के रूम में किसी के चलने की आवाज़ आई। दोनों घबरा गए और उन्हें ये आशंका हुई कि कोई चोर घर में घुस आया है। दोनों डरे सहमे डोना के रूम की तरफ बढ़े। अब लू एक लड़का था तो उसने जिम्मेदारी दिखाई और आगे बढ़कर सबसे पहले दरवाज़ा उसी ने खोला। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला और रूम के अंदर झांक कर देखा तो अंदर उसे कोई भी इंसान नहीं दिखा। सारी चीज़ें नॉर्मल थीं, सब सामान अपनी जगह पर थे, बस अंतर इतना था कि Annabelle बेड के बजाय रूम के कॉर्नर पर पड़ी थी। जैसे ही लू डॉल के पास पहुंचा और उसे ज़मीन से उठाने के लिए झुका, उसे ऐसा महसूस हुआ कि कोई उसके पीछे खड़ा है। शक इतना गहरा हुआ कि वो मुड़ गया देखने के लिए, मगर पीछे तो कोई ना था। रूम पूरा खाली था। तभी अचानक लू को सीने में दर्द होने लगा। टी शर्ट उतारकर जैसे ही उसने अपने सीने की तरफ देखा, वो शॉक हो गया। उसके सीने पर किसी के नाखून के निशान थे, मानो किसी ने नाखून से वहाँ पर पूरी तरीके से खरोचा है और इसकी वजह से सीने में जलन के साथ साथ दर्द भी उसे बहुत ज़ोरों से होने लगी। लू को अंदेशा हो गया कि मानो ना मानो ये हरकत Annabelle की ही है। बहरहाल नाखून के निशान तुरंत सही भी होने लगे और पूरी चोट दो दिन में गायब हो गई, मानो कुछ हुआ ही ना हो। ये घटना देख डोना और एंजू को महसूस हो गया कि मामला बहुत पेचीदा है और इससे पहले कि चीज़ें और बेकार हों, उन्हें किसी से मदद लेनी चाहिए। इसी मदद की तलाश में वो एक चर्च के प्रीस्ट के पास पहुंचे, जिन्होंने उनकी मुलाकात Ed Warren और Lorraine Warren से कराई। एड और लॉरेन पति पत्नी थे और साथ ही पैरानॉर्मल एक्टिविस्ट भी, जो इन्हीं रहस्यमयी चीज़ों से डील करते थे और उन्होंने अपना एक छोटा सा म्यूज़ियम भी बना रखा था जिसमें बहुत सारी रहस्यमयी और हॉन्टेड चीज़ों का कलेक्शन था।
एड और लॉरेन जब प्रीस्ट के साथ डोना के अपार्टमेंट में डॉल के पास पहुंचे और उससे तंत्र मंत्र के ज़रिए बात करना शुरू की, तो इस बार उन्होंने डॉल से असली सच्चाई उगलवा ली कि डॉल के अंदर कोई सात साल की बच्ची की आत्मा नहीं थी, बल्कि उसके अंदर एक शैतान पिशाच है जो सभी को बच्ची कहकर गुमराह कर रहा और उसका असली उद्देश्य उस डॉल में रहने का नहीं, बल्कि उसका मेन मकसद डोना की आत्मा है, जिसे वो अपने वश में कर कर डोना पर अपना कब्जा जमाना चाहता है। डॉल की सच्चाई इस बार बेनकाब हो गई और अब उसको डोना के साथ अकेले छोड़ना सही नहीं था। प्रीस्ट ने डोना के फ्लैट की झाड़ फूंक की और एड और लॉरेन ने डॉल को अपने साथ ले लिया। उन्होंने डॉल को एक बैग में रखा और उसे अपने साथ ले जाने लगे। अब डोना के फ्लैट और एड लॉरेन के घर के बीच में हाईवे पड़ता है। एड ने डिसाइड किया कि वो हाईवे पर नहीं जाएगा क्योंकि हाईवे पर गाड़ी बहुत तेज़ रहेगी, लगभग सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार में गाड़ी चलेगी और अगर ऐसे में उस शैतान ने कोई चाल चली या फिर गाड़ी के साथ कुछ ऊंच नीच करने की कोशिश की तो उनके साथ कोई भयंकर एक्सीडेंट भी हो सकता है। उन्होंने हाईवे के बजाय लोकल रोड पकड़ के जाने का फैसला लिया, मगर उनका यह सफ़र भी आसान नहीं था। इंजन कई बार अपने आप ऑन ऑफ हुए, कई बार तो ब्रेक्स भी खुद ब खुद फेल हो गए। दो बार तो एड को ऐसा महसूस हुआ कि पावर स्टीयरिंग ब्लॉक हो गई है। यह मुसीबतें देख उन्हें यह अंदेशा हो गया कि यह सब डॉल की करतूतें हैं जो अपनी शैतानी शक्तियों का प्रयोग कर उन्हें परेशान कर रही। ऐसे में एड ने बैग खोला और होली वाटर, पवित्र जल डॉल पर छिड़क दिया। यह करने के बाद डॉल शांत रही और पूरा सफ़र आसानी से बिना किसी मुसीबत के कट गया। एड और लॉरेन अपने घर आ गए और उन्होंने वो बैग जिसके अंदर डॉल थी उसे अपने टेबल पर रख दिया। डॉल तो फिलहाल शांत थी और अगले कुछ दिनों तक सब कुछ नॉर्मल रहा, मगर फिर वही हरकतें शुरू हो गईं और डॉल अपने आप को पुराने मोशन में ले आई। फिर से डॉल एक रूम से दूसरे रूम में खुद ब खुद जाने लगी और अपने पुराने खेल खेलने लगी जो वो डोना और एंजी के फ्लैट में खेलती थी। एड और लॉरेन ने एक बार फिर से उन्हीं प्रीस्ट को अपने घर झाड़ फूंक करने के लिए बुलाया। प्रीस्ट ने डॉल को सीरियसली नहीं लिया और Annabelle को बोल दिया कि वो सिर्फ एक मामूली गुड़िया है और इंसानों का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। शायद बहुत ही ज़्यादा हल्के में उन्होंने डॉल को ले लिया, क्योंकि जब वो वापस जा रहे थे तो उनकी गाड़ी के ब्रेक्स फेल हो गए और उनका बुरी तरीके से एक्सीडेंट हो गया। बहरहाल उनकी जान बच गई थी। सारी घटनाओं को देखते हुए एड ने फैसला लिया कि वो Annabelle को खुला नहीं छोड़ेगा और उसके लिए एक वुडन बॉक्स बनवा लिया। एड ने Annabelle को उसी वुडन बॉक्स में डाल दिया और बॉक्स को लॉक कर दिया। तब से लेके अब तक Annabelle उसी बॉक्स में बंद है और फिर उसकी सारी हरकतें भी रुक गईं। एड और लॉरेन ने फिर उस बॉक्स को अपने म्यूजियम में रख दिया, जहां Annabelle जैसी रहस्यमयी अननेचुरल चीज़ें और भी हैं जिसके बारे में आपको हम किसी अगले दिन किसी और वीडियो में ज़रूर बताएंगे। तो इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। Meet you again in the next video. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ वीडियो पे कमेंट और वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। अगर आपकी कोई राय है तो उसे भी आप कमेंट करके बताएं और अगर आप चाहते हैं कि किसी कंटेंट पर अगला वीडियो आना चाहिए तो आप उस कंटेंट का भी जिक्र ज़रूर करिए। Meet you again in the next video. Till then remain happy and stay safe. Bye bye.